हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आ, बहुत सारे बच्चों से बात करके हमने जैसे फ्रीडम सेल लेके आए थे हम नॉर्मली हमने क्या करा था कि हम फिफ्टी मतलब पाँच सौ रुपये का हमने कोर्स सभी बच्चों को दिया था कि एनी कोर्स ले लीजिए पाँच सौ में। और इसमें बहुत सारे बच्चों ने एनरोलमेंट भी किया और साथ के साथ फिर भी कुछ बच्चों का कहना था कि सर हम ये फीस अफोर्ड नहीं कर सकते। तो मैंने सोचा यार फिर अफोर्ड नहीं कर सकते तो प्राइसिंग का क्या किया जाए, क्योंकि सारे खर्चे भी हैं और फिर बहुत सारी चीज़ें भी हैं, मैनेज करना थोड़ा सा वो मुश्किल हो रहा है। तो सेमेस्टर मैंने ये सोचा कि क्यों ना हम बच्चों को एक अपॉर्चुनिटीज दें और आप अपने लिए कुछ अर्न कर पाए। सिंपल सी बात है। कोर्सेज के प्राइस मेरी पूरी कोशिश है इस सेमेस्टर में जो बच्चे हैं शायद इस सेमेस्टर में डाउन ना हो, नेक्स्ट सेमेस्टर में मैं डेफिनेटली इसको डाउन करूँगा, क्योंकि जैसे जैसे स्ट्रेंथ और जैसे जैसे चीजें लगती जाती है और क्योंकि आप जब आप चाहे एक रुपए पेमेंट करो मैटर नहीं करता, आपने अगर पेमेंट किया है तो आपकी एक्सपेक्टेशन होगी कि हमें सर्विस भी मिलनी चाहिए। और सर्विस अगर आपको नहीं मिलती, सर्विस इन द सेंस आपको सही से वीडियो कंटेंट अरेंज होना चाहिए, सही से आपको स्टडी मटेरियल मिल जाना चाहिए, सही से आपके डाउट सॉल्व हो जाना चाहिए। तो इन सभी चीज़ों के लिए मैं इंडिविजुअल सारे काम अगर करना चाहूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास सब्जेक्ट्स ज़्यादा है, तो नॉट पॉसिबल। अगर मेरे ऊपर काम करना हो तो ठीक है, और अगर मैं किसी को अपने पास रखता भी हूँ तो ऐसा नहीं है कि उसको रखने के बाद फिर उनको मैं बोलूँ कि मैं यहाँ बच्चों को फ्री में पढ़ा रहा हूँ तो आपको फ्री में काम। आप में से अगर कोई भी है, अगर मैं बोलता हूँ मेरे पास कुछ वैकेंसीज खाली है वीडियो वगैरह कंटेंट वगैरह, तो डेफिनेटली आप भी सोचोगे सर मैं आ तो जाऊँगा और जॉब भी कर लूँगा लेकिन सैलरी क्या होगी, और आपकी एक्सपेक्टेशन हायर ही होगी कि इतने सैलरी मिलनी चाहिए। तो हमने क्या करा कि हम चलो मान लेते हैं सेमेस्टर दो, तीन और पाँच, दो सेमेस्टर हैं, इन सेमेस्टर से हमारे जो भी खर्चे वगैरह होते हैं या फिर जो भी हमारा सारा सिस्टम है वो मैनेज हो सकता है। हमने सोचा सेमेस्टर वन के बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स दे दिया जाए, क्योंकि दो सेमेस्टर से हमारा काम चल रहा है, एक सेमेस्टर से हम नहीं भी अगर पैसे अर्न कर रहे हैं, अर्न बाद में कर लेंगे, बहुत समय बचा हुआ है, एटलीस्ट जो बच्चे मिसगाइडेड हैं उनके लिए कुछ। तो जो आपके जूनियर्स हैं, जो आपके ब्रदर सिस्टर हैं, तो उनके लिए मैंने सेमेस्टर जो आपका वन का कोर्स है ना, वो मैंने लॉन्च करा है अभी।
अभी क्लासेस स्टार्ट नहीं हुई है, क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी सेमेस्टर वन। इसका जो प्राइस है ना, हमने ऐसा करा है कि प्राइस फाइव हंड्रेड है, ठीक है। प्राइस क्या है हमारा? फाइव हंड्रेड। तो सर फ्री कैसे हुआ? इस प्राइस का ना आपको एटी परसेंट, अगर आप अपने जूनियर को बोलते हो कि सर आप पढ़ लो जाके वहाँ पे इस तरीके से, तो अगर अपने जूनियर को बोलते हो तो इस प्राइस का एटी परसेंट मान लेते हैं आपने एक फ्रेंड को रिकमेंडेशन किया तो चार सौ रुपये आपको दे दिए जाएँगे। आप चाहते हो नहीं सर मुझे पैसे से मतलब नहीं है, मेरा दोस्त है वो पढ़ ले, तो उनके लिए जो कोर्सेज का प्राइस है ना, जो कि मिनिमम वैल्यू आपका सौ रुपये मान लो पड़ जाएगा उनको, तो कोर्स कितने का है? सौ रुपए का। पूरे तीन महीने लाइव क्लासेस चलेंगी। टाइमिंग जो रहेगा एमडब्ल्यूएफ में सिक्स टू सेवन होने वाला है इनका टाइमिंग, ठीक है। तो एक आप जो सीनियर है, क्योंकि जो जूनियर बच्चे होते हैं ना, जैसे हम एट्थ क्लास में, मैं अपना याद करूँ तो एट्थ क्लास या इलेवेंथ क्लास में होते थे, तो फिर हम सोचते थे यार ट्वेल्थ वाला बच्चा मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दे। लेकिन हम ना कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप में भी फंसते जा रहे हैं, क्योंकि सेपरेशन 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 से हम इतना सेपरेट हो गए ना। तो मैं सीनियर को बोलूँगा कि वो आपके ब्रदर सिस्टर, आपके एक दोस्त के जैसे हैं, तो आप सभी सीनियर्स को, चाहे बच्चा किसी भी कॉलेज में, एटलीस्ट उनको सही डायरेक्शन पे गाइड करिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो आपके नंबर ले लेगा, ऐसा नहीं है कि वो आपसे आगे निकल जाएगा, आप एटलीस्ट सही डायरेक्शन पे करिए। और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों के लिए मॉनेटरी बेनिफिट ऐड कर दिया है कि आप उन बच्चों को जैसे बोलते हैं कि भाई आपने पढ़ा है इतने टाइम से, आप भी देख रहे हो कि हम कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं और एग्जाम भी दिया है, एग्जाम में कितने क्वेश्चंस आते हैं, तो मैं कहीं ऐसा तो नहीं आप बच्चों को गलत फैसला नहीं करवा रहे कि भाई तुम यहाँ ज्वाइन कर लो। तो आपका मैंने एक रेफरल प्रोग्राम रखा और मैंने दोनों का ध्यान रखा कि आपके दोस्त और फ्रेंड्स जो है वो आपके नाम से जब भी refer करोगे तो आपके नाम से ही उसका जो है उसी के नंबर पे होगा। इनफैक्ट कोर्स हम आ, उनका जो होगा एक कूपन कोड देंगे जिसके अंदर उनको कोर्स जो है, कोर्स का प्राइस फाइव हंड्रेड है, जो डायरेक्टली बच्चा आता है उनके लिए कोर्स का प्राइस फाइव हंड्रेड है। क्योंकि मैं ये नहीं कहूँगा कि कोर्स की प्राइस बहुत कम है और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि कोर्स की प्राइस बहुत ज़्यादा है, डिपेंड करता है हमारे सिचुएशन के ऊपर। आपने एक पढ़ा होगा कि भाई मटीरियलिटी ऑफ प्रिंसिपल, कि एक व्यक्ति के लिए सौ रुपये भी बहुत बड़ी अमाउंट हो सकती है और एक व्यक्ति के लिए सौ रुपये बहुत छोटा सा अमाउंट हो सकता है। तो सेम ऐसे यहाँ सिचुएशन है, क्योंकि मेरे पास जो बच्चे पढ़ रहे हैं सारे कॉलेजेस के लगभग लगभग बच्चे से बातें होती है लाइव, जब चैट में होते हैं तो बात चलती है वो।
तो मेरा मानना है कि आपके लिए जो बच्चे, देखो मैं हर किसी को नहीं बोलूँगा कि आप refer लो। हाँ आप मान लेते हैं, सपोज करो आपने दस स्टूडेंट आपके जूनियर में गए या आपसे कोई ना कोई कनेक्टेड है, उनसे आपने बोला कि हाँ भाई आप ज्वाइन कर लो क्लासेस, आपके लिए बेनिफिट रहेगा। ऑफलाइन जो बच्चे जहाँ पढ़ रहे हैं वहीं पढ़े, ऐसा नहीं मैं बोलना चाहता कि वहाँ पे छोड़ के मेरे पास आ जाओ। तो जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं तो उनको आप गाइड कर सकते हो, और हम आपको एक अर्निंग का दे रहे हैं ताकि आप इतना अर्न कर पाओ, कुछ आपके खर्चे, किताबें और आपका थोड़ा बहुत एक्सपेंसेस निकल जाए। तो अगर मान लेते हैं आपने दस स्टूडेंट को भी ऐड ऑन किया तो आपको सीधा सीधा चार हजार रुपये मिल जाता है। और उन स्टूडेंट के लिए एक बेल, मैं क्योंकि प्राइस को रिड्यूस नहीं कर रहा इसमें। और अगर आप बोलते हो सर नहीं ये हमारा दोस्त है, मुझे refer वेफर मत दो, इसका कोर्स बस आप एक्टिवेट कर दो, अगर आप ऐसे बात करके लेके आते हैं तो मैं सौ रुपए के, मैं उनका इससे भी सस्ते में कोर्स एक्टिवेट करा दूँगा। अगर आप लेके आते हो सर ये मेरा फ्रेंड है और इसको पैसे अफोर्ड नहीं कर सकता लेकिन इसे पढ़ना है, तो प्लीज़ मैं पहले से आपके पास पढ़ता हूँ, मेरी दिक्कत नहीं है, इनका करिए। मैं तो कहता हूँ मैं उनको फ्री में भी पढ़ा दूँगा। लेकिन हाँ, रिकमेंडेशन और एक जरिया होता है हर चीज़ का पहुँचने के लिए। तो आपके जो जूनियर हैं, जो आपके फ्रेंड हैं, दोस्त हैं, अगर वो आपको जरिया बना के मेरे पास आते हैं कि सर इस तरीके से रहेगा, तो हम वो भी करने के लिए तैयार हैं। क्योंकि मेरा मानना यह है, मेरा एक ही पॉइंट्स है यहाँ पे वैलिड के जो ग्रेजुएशन को कुछ नहीं समझते एटलीस्ट उनको वो वैल्यू समझाए कि नहीं सर ग्रेजुएशन भी ना एक वैल्यूएबल हमारा है, और अगर ग्रेजुएशन में वैल्यू निकलता है आपका तो आप कहीं ना कहीं कामयाब हो जाओगे। जो बच्चे पास आउट हो चुके हैं अगर वो ये वीडियो देख रहे होंगे तो वो समझ पाएँगे कि सर ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स उनको आगे कितना हेल्पफुल मिला है। उन बच्चों को मैं कहूँगा आप कमेंट में बताइए, क्योंकि लगभग लगभग दो से तीन साल से बच्चे हमारे पास पास आउट हो रहे हैं, हमसे कनेक्टेड हैं, तो प्लीज़ आप बताइए कि हाँ मैंने ग्रेजुएशन में फोकस किया था तभी हमारा एमबीए अच्छा हो पाया, तभी हमें सीए में भी हेल्प मिल पाया या और कोर्सेज। क्योंकि और वो भी बच्चे बताएँ कमेंट के अंदर कि जो ग्रेजुएशन सही से नहीं कर रहे थे उनको कितनी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि ये मैं जानता हूँ क्योंकि मैं काफ़ी सारे से। लेकिन जो बच्चा अभी सेमेस्टर वन में आया है वो तो बिल्कुल नई दुनिया में आ रहा है, उसे तो कुछ पता ही नहीं है, वो पढ़ा ठीक है नहीं पढ़ा ठीक है अगली बार देख लेंगे। बट बहुत सारी चीजें ना हम अपनी लाइफ में मिस करते जाते हैं और जिसका ख्याल आता है हमें बहुत टाइम के बाद। तो बस एक रेफरल प्रोग्राम कह लो, जो भी कह लो, कि जो भी सीनियर अपने साथ किसी भी स्टूडेंट को कनेक्ट करता है और वो चाहता है कि नहीं भाई ये इन इनका एनरोल करा देते हैं, तो आप नंबर जो है मैं डिस्क्रिप्शन में मैं सारे कॉन्टैक्ट डिटेल दे दूँगा, उनको आप नंबर दे दीजिए, वो कूपन कोड दे देंगे। आप उनका फ्री में करवाना चाहते हैं आप फ्री में करा दीजिए। आप चाहते हैं कि सर नहीं उनको पेमेंट करने के लिए वो एबल है, मतलब इतने पैसे हैं उसके पास, तो आप उनसे पूरी पेमेंट लीजिए, मैं refer कर रहा हूँ तो मुझे आप क्या कर सकते हैं, मुझे आप फॉर एग्जांपल कमीशन जो भी है रेफरल मुझे दे दीजिए, ताकि मेरे कुछ रोजमर्रा की छोटी मोटी जरूरतें, क्योंकि मैं ये नहीं कहूँगा कि इस रेफरल से आप बहुत, मतलब एक है आपकी हेल्प मिल जाएगी, बुक्स आ जाएगी, क्योंकि बुक्स भी आजकल 500-600 रुपए की आ रही है। तो बस मैं एक इनिशिएटिव है, अगर आपको लगता है कि जो मैं ये बातें कर रहा हूँ, जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, ये चीज़ें ठीक है, तो कमेंट में लिखिए सर ठीक है, इस तरीके से किया जा सकता है। अगर आपको लगता है कि सर ये चीज़ें बेकार है, करने का कोई फ़ायदा नहीं, तो हम इसको आपके जो, क्योंकि मैं जो मेरे मन में बात है वो मैं बोल रहा हूँ, लेकिन अल्टीमेटली जो सामने स्टूडेंट बैठा है वो क्या चाह रहा है, मुझे उसके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा, ना कि मेरे हिसाब से। मैं तो, मेरे मन में तो बहुत कुछ है, लेकिन आपके जो फीडबैक्स है आपके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। तो बस इतनी सी वीडियो है, बाकी जो नंबर वगैरह है वो डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। थैंक यू सो मच, और आप भी पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है ना। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में।